नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ आम गलतफहमियों की, जिन्हें हम अक्सर सच मान लेते हैं। चलिए जानते हैं ये मिथक क्या है और इनकी सच्चाई क्या है। पहला मिथक है, ज़्यादा मेगापिक्सल मतलब बेहतर कैमरा। बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर किसी फ़ोन के कैमरे में ज़्यादा मेगापिक्सल है तो उसका कैमरा बेहतर होगा। लेकिन सच्चाई यह है कि कैमरा की गुणवत्ता सिर्फ मेगापिक्सल पर निर्भर नहीं करती, बल्कि लेंस क्वालिटी, इमेज प्रोसेसिंग और सेंसर साइज भी अहम भूमिका निभाते हैं। दूसरा मिथक, फ़ोन को रात भर चार्ज करना खतरनाक होता है। लोग अक्सर सोचते हैं कि अगर फ़ोन को रात भर चार्ज पर छोड़ दिया जाए तो बैटरी खराब हो जाएगी, लेकिन आजकल के स्मार्टफोन चार्जिंग मैनेजमेंट सिस्टम से लैस होते हैं, जो फ़ोन को फुल चार्ज होने के बाद चार्जिंग को ऑटोमेटिकली रोक देते हैं। तीसरा मिथक, इंकोग्निटो मोड में ब्राउजिंग करने से आप पूरी तरह से प्राइवेट रहते हैं। बहुत से लोग मानते हैं कि अगर वे इंकोग्निटो मोड में ब्राउज करते हैं तो उनकी गतिविधियां पूरी तरह से छुपी रहती हैं। लेकिन सच्चाई यह है कि इंकोग्निटो मोड सिर्फ आपके ब्राउज़र की हिस्ट्री और कुकीज़ को सेव नहीं करता, लेकिन आपकी गतिविधियां अभी भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, वेबसाइट्स और नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर द्वारा देखी जा सकती हैं। चौथा मिथक, कंप्यूटर को शटडाउन करने से नुकसान होता है। कई लोग सोचते हैं कि रोज़ाना कंप्यूटर को शटडाउन करने से उसका हार्डवेयर खराब हो सकता है, लेकिन सच्चाई यह है कि कंप्यूटर को शटडाउन करना एक सामान्य प्रक्रिया है और इससे हार्डवेयर पर कोई बुरा असर नहीं पड़ता। वास्तव में शटडाउन करने से कंप्यूटर को सही से आराम मिलता है। पांचवा मिथक, क्लोज्ड ऐप्स बैटरी बचाते हैं। कुछ लोग मानते हैं कि बैटरी बचाने के लिए सभी ऐप्स को बंद कर देना चाहिए, लेकिन हकीकत यह है कि बार बार ऐप्स को बंद और फिर से खोलने से बैटरी और अधिक खर्च होती है। स्मार्टफोन खुद बैकग्राउंड में चल रहे ऐप्स को मैनेज करता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ आम टेक्नोलॉजी मिथक और उनकी सच्चाई। उम्मीद है कि अब आप इन मिथकों से बचकर सही जानकारी के साथ टेक्नोलॉजी का उपयोग करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। अगली बार हम और भी मज़ेदार मिथकों के साथ वापस आएंगे।